ज़बरदस्त। इधर इधर। <laughs> ये ये माँ बेटे मिलके देखो, आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों के सामने कैसा पढ़ाई कर रहे हैं दोनों। और हकीकत बात है, अगर कोई भी छोटे छोटे बच्चे भी अगर रहेंगे, एक बार अगर समझ में आ गया ना, बहुत आसानी से बना लेंगे। एकदम ज़बरदस्त तरीका है, देखो कैसा फ्राई हो रहा है आप लोगों के सामने है। ये हिसाब से जब आप लोग भी फ्राई करेंगे, लेकिन शुरू से
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज के शानदार वीडियो में। दोस्तों आज मैं बहुत लोग कमेंट कर रहे हैं कि घर पे बना के खाने के लिए वीडियो बनाओ थोड़ा सा, तो आज मैं आप लोगों को बता दूं सिर्फ 250 ग्राम आज सूजी से बनाऊंगा। और स्पेशली ये घर पे जो लोग सोच रहे हैं घर पे मैं खुद बना के खाऊं, उनके लिए बहुत जबरदस्त होगा। बहुत पूछ पूछ के थक गए होंगे, बताओ पानी पूरी वाले से, golgappe वाले से भैया कैसे बनता है। तो आज के बाद आप लोगों को पूछने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी कि मतलब हाँ बताओ कैसा है। सिर्फ ये वीडियो आप लोग ध्यान से देख लो और ये एकदम मेरे जैसा, सिर्फ मैं जो तरीका बताया हूँ वही तरीके से अगर बनाएंगे मेरे जैसा तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट बाजार जैसा, मार्केट जैसा और golgappe वाले पानी पूरी वाले जैसा एकदम फर्स्ट क्लास जबरदस्त बनेगा। सिर्फ ध्यान से एक बार देखो, उसके बाद बनाओ। और बहुत आसान तरीका से मैं बताया हूँ। आप लोग बहुत पूछे होंगे कि, कि मतलब बताओ कैसे बनता है, पानी कैसे बनता है, तो ये कैसे, कोई नहीं बताएगा। इस बात का बिल्कुल ध्यान देना, कभी भी कोई नहीं बताएगा। जो मैं बता रहा हूँ आप लोगों को वो भी आप लोग देख सकते हैं। चलो मैं बनाना शुरू करता हूँ, बिल्कुल एकदम परफेक्ट रोड जैसा बनेगा।
सबसे पहले पानी पूरी बनाने के लिए अगर आप लोग घर पे बनाने का सोच भी रहे हैं, वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त, बहुत खास होगा। देखो आप लोगों को क्या लेना है, सिर्फ मैं जो आज बताऊंगा बहुत कम पैसे में और बहुत आसानी से घर बैठे सीख सीख जाएंगे। आप लोग देख सकते हैं ये हमारा सूजी है, ये ये जिसको रवा भी बोलते हैं, आप लोग देख सकते हैं हमारा मीडियम सूजी ये। और सिर्फ ये हमारा पूरा 250 ग्राम है। मैं आप लोगों को क्लियर बता दे रहा हूँ कि ताकि आप लोग कंफ्यूजन में बिल्कुल ना रहे। सिर्फ ये हमारा दस रुपये का सूजी है, ये सिर्फ दस रुपये का सूजी आप लोगों के सामने है। एक कटोरा भर के हो गया है, देखो 250 ग्राम। अब इसको हम पलट लेंगे और इसमें थोड़ा सा 50 ग्राम सिर्फ गेहूं का आटा मिलाना है। और आपका इतने इतने सूजी में और आटे में करीब करीब 110 पानी पूरी एकदम परफेक्ट बनेगा। अब देखो देखो अब अब ये आ गया हमारा 50 ग्राम आटा। और थोड़ा सा लेना है अपना खाने का सोडा, बिल्कुल हल्का सा। ये ये आप लोग देख सकते हैं, बिल्कुल हल्का सा खाने का सोडा लेना है, थोड़ा सा। देखो अभी इसको बिल्कुल अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद इसका बिल्कुल नॉर्मल आटा लगा लेना है।
आप लोग अगर घर बैठे सीखना सोच भी रहे हैं तो वीडियो बहुत खास और बहुत ज़बरदस्त होगा, जो लोग भी सोच रहे हैं घर पे बना के खाने के लिए। आज मैं सोचा क्यों ना आप लोगों को एकदम क्लियर बताऊं कि जो भी है आप लोग, ताकि 10 से 15 रुपए में घर पर कम से कम 100 से 110 पूरी पूरे गारंटी के साथ कहता हूं बनेगा कम से कम। देख ये अपना 250 ग्राम में 100 पूरी तो करेक्ट बनता है और 50 ग्राम भी ऊपर है, तो ये मान के चलो कम से कम 20 पूरी तो ऊपर बनेगा। सब मिला के 120 पूरी तो ऐसी ही बन जाएंगे कम से कम। अब देखो ये मिलाने के बाद अब बिल्कुल हम नॉर्मल पानी से इसका आटा लगा लेंगे ये हिसाब से। अब आप लोग सोच सकते हैं कि आप लोगों का 10-15 रुपए में 100-120 पूरी बन जाएगी, लेकिन ये तरीके से बनाएंगे जब, और तरीका आज मैं ऑल टोटल आप लोगों को बिल्कुल आप लोगों के सामने ही बनाऊंगा, जो भी करूंगा हर चीज़ बिल्कुल सिर्फ आप लोग ध्यान से देख लिए तो आपका बिल्कुल एकदम ज़बरदस्त मेरे जैसा फर्स्ट क्लास ही बन जाएगा। लेकिन आप लोगों को सिर्फ ध्यान से देखना है, उसके बाद बनाना है। जब तक ध्यान से नहीं देखेंगे जब तक कुछ नहीं होगा। ये हिसाब से देखो आटा लगा लेना है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, उसके बाद बिल्कुल अच्छा मसल के एक बार चेक कर लेना है कैसा लगाना है। बिल्कुल ध्यान से देखो और हर चीज़ आज के वीडियो में बताऊंगा। घर पर बहुत आसानी से ही बना लेंगे आप लोग। ये देखो हमारा आटा लग के कैसा हो गया रेडी। ये हिसाब से ही आप लोग कभी भी, और इसका आटा बिल्कुल ध्यान से लगाए, ना ज़्यादा टाइट लगाए ना ज़्यादा नरम। और एक बात का और बिल्कुल ध्यान देना कभी भी कि अगर जैसा अगर सर्दी का मौसम है तो इसमें इसका आटा बिल्कुल ज़्यादा ना कड़क तो ज़्यादा बिल्कुल नहीं लगाना कि मतलब ज़्यादा टाइट आटा लगाना है, थोड़ा नरम मीडियम आटा लगाओ ताकि एकदम फर्स्ट क्लास बने। अगर आपका गर्मी का मौसम है तो इसमें थोड़ा सा इसको टाइट ही रखें, क्योंकि गर्मी से ज़्यादा नरम हो जाएगा ये ऑटोमेटिक, और सर्दी में कुछ नहीं होगा, इसलिए थोड़ा सा नरम आटा लगाए सर्दी में, और गर्मी में इसका थोड़ा टाइट आटा लगाए, बस यही फ़र्क है। बाकी उसके बाद देखो ये हिसाब से इसका आटा लगा लेना अपने हिसाब से अच्छे से बिल्कुल बढ़िया से। आटा लगाने के बाद भी अभी इसको हम भर के रख देंगे कैरी बैग के अंदर, और रखने के बाद मैं आप लोगों को टाइम दिखा देता हूँ। देखो अभी टाइम हमारा क्या हो रहा है, उसके बाद इसको जब इसका पेड़ा बनाएंगे तो वो भी दिखाऊंगा मैं कितने देर बाद इसका पेड़ा बनाना है। बिल्कुल ध्यान से देखना ताकि हर चीज़ आप लोगों को पता चले। और घर पर बहुत आसानी से 15 से 20 रुपए में बना के बहुत आसानी से खा सकते हैं, एकदम एकदम ज़बरदस्त। देखो हो गया हमारा आटा रेडी। अब इसको हम भर के रख देंगे पॉलीथीन के अंदर, और उसके बाद जब इसका निकाल इसको निकाल के पेड़ा बनाऊंगा फिर दिखाऊंगा मैं आप लोगों को। अब आप लोग देख सकते हैं ये गया इसके अंदर और टाइम हो रहा अभी क्या, उसके बाद जब निकालूंगा फिर दिखाऊंगा मैं आप लोगों को।
ये देखो कितना देर हो गया हमारा रखने के बाद। अब इसको हम निकालेंगे बाहर और निकालने के बाद सिर्फ एक मिनट इसको हम मसलेंगे बस। ये देखो टाइम आप लोग देख सकते हैं और ये आटा हमारा आ गया बाहर। अब इसको हम मसल लेंगे एकदम अच्छे से, उसके बाद इसका पेड़ा बना लेंगे। बिल्कुल एकदम आसान विधि और आसान तरीका बता रहा हूँ। ये तरीके से आप लोग अगर बना लेंगे बिल्कुल मेरे जैसा परफेक्ट, एकदम रोड जैसा, बाजार जैसा, एकदम ज़बरदस्त बनेगा। लेकिन आप लोगों को मेरे तरीके से बनाना पड़ेगा। जब ये तरीका जो है एकदम ज़बरदस्त रोड जैसा तरीका मैं आज आप लोगों को बता रहा हूँ, बिल्कुल एकदम बाजार जैसा क्रिस्पी क्रंची बनाना है तो ये ये आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त और बहुत खास होगा ये वीडियो। और सिर्फ ध्यान से देखना है, जब तक ध्यान से नहीं देखेंगे जब तक कभी नहीं बनेगा। इसलिए मैं आप लोगों को कहता हूँ, अगर आप लोग घर बैठे बनाना सीखने थोड़ा भी सोच रहे हैं ना घर बैठे कि मतलब घर पर बनाओ बिल्कुल आसानी से, ये हिसाब से बना लो। उसके बाद देखो ये हो गया मसल के हमारा एक मिनट में रेडी। अब इसको हम थोड़ा सा लंबा करके इसका पेड़ा बना लेंगे। ये एकदम बिल्कुल आसान तरीका मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, बिल्कुल ज़बरदस्त एकदम ठेले वाले जैसा, ठेले वाले बनाते जैसा वैसा ही बता रहा हूँ आप लोगों को। देखो लंबा करने के बाद इसको थोड़ा सा अब इसको काट लेना है। काटने के बाद देखो ये हिसाब से लंबा करके थोड़ा सा हल्का हल्का इसको काट लेना है। काटने के बाद इसका पेड़ा कैसा बनाना है आप लोग जब देखेंगे जब पता चलेगा आप लोगों को। अब देखो काटने का तरीका हमारा कैसा है आप लोगों के सामने है। अब इसको ऐसा चार टुकड़े में काट लेंगे। ऐसा काटने से फ़ायदा ये होगा कि मतलब जब इसका बनाएंगे आप लोग golgappa pani puri बिल्कुल आसानी से बनेगा। ये अब देखो ये हो गया। काटने के बाद ऐसा रख देंगे ये पन्नी के अंदर, इसे सूखेगा नहीं, सूखेगा नहीं तो बिल्कुल एकदम ज़बरदस्त बनेगा। अब इसका पेड़ा कैसा बनाना है बिल्कुल ध्यान से देख लो, ताकि ये बहुत काम आएगा आप लोगों को। अब देखो ये आ गया हमारा पटरी पेड़ा बनाने का। अब इसके ऊपर हम इसका पेड़ा कैसा बनाते हैं बिल्कुल ध्यान से देखो, ताकि हर चीज़ आप पूछने की ज़रूरत किसी से नहीं पड़ेगी कि golgappa golgappe वाले से बिल्कुल नहीं पूछना है। आप लोग आंख बंद करके बनाओ, एक बार भरोसा करके देखो, बिल्कुल ज़बरदस्त बनेगा, एकदम फर्स्ट क्लास। ये हिसाब से देखो ये हो गया हमारा। थोड़ा सा लंबा कर लिए, लंबा करने के बाद अब इसका हम पेड़ा बनाते कैसा वो भी देख लो आप लोग। ये देखो ये हमारा पेड़ा बनाने का तरीका, ये हिसाब से देखो हम इसका ये हिसाब से काट लेते हैं। काटने के बाद वापस मैं अब काटने के बाद दिखाऊंगा इसके अंदर क्या मिलाना और कैसे करना। बिल्कुल एकदम आसान से आसान तरीका आप लोगों को कोशिश करूंगा, ताकि आप लोग घर बैठे आंख बंद करके बनाओ, बिल्कुल एकदम ज़बरदस्त बने। देखो ये हमारा पेड़ा कैसे बनके हो गया रेडी। अब इसके अंदर हम सिर्फ थोड़ा सा गेहूं का आटा मारेंगे, हल्का सा। ये देख लो ये हमारा गेहूं का आटा है। अब इसको थोड़ा सा ये हिसाब से इसके अंदर हल्का सा मार देंगे। मारने के बाद अब ये हिसाब से देखो ये देखो, ये पेड़े के अंदर गया, पेड़े कैसा हो गया आप लोग देख सकते हैं। ये देखो, ये हल्का सा मिलाने के बाद वापस अब इसको हम कैरी बैग में निकाल लेंगे। ये हो जाएगा हमारा बेलने के लिए रेडी। और कैसा बेलना है आज हर चीज़ आप लोगों को बहुत आसान से आसान तरीके से मैं पहले भी बोला, अभी भी बोल रहा हूँ, इसलिए ताकि आप लोग घर बैठे बनाओ बिल्कुल एकदम आसानी से। देखो ये मेरा सोच सिर्फ आप लोगों को सिखाना है ताकि आप लोग घर बैठे अगर आप लोग बना के खाने सोच भी रहे हैं तो अब किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। golgappa pani puri बनता कैसा है अब आप लोग घर बैठे आप बहुत आसानी से बना सकते हैं। ये हो गया हमारा। अब मैं आप लोगों को अभी इसको बेल के दिखाऊंगा, हम लोग बेलते कैसा वो भी। अब देखो ये हमारा बेलने का तरीका देखो, हम लोग बेल के रखते कैसा वो भी मैं आप लोगों को दिखा दूं। अगर ये हिसाब से आप लोग बेलेंगे और बेल के रखेंगे बिल्कुल मेरे जैसा ही बनेगा, एकदम ज़बरदस्त। आप लोग एक चीज़ बिल्कुल ध्यान देना कभी भी कि आप लोग अगर जैसा ये घर का बेलन जो है, घर के बेलन का इस्तेमाल कभी भी ना करें, उससे अच्छा आप लोग ऐसा पाइप ला लो, पाइप से ही बेलेंगे बिल्कुल एकदम फर्स्ट क्लास बनेगा, एकदम ज़बरदस्त। देखो ये कैसा बेल के रख रहे हैं हम लोग, ये है हमारा तरीका। और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना सही है कि गलत है। और एक बार बना के अगर आप लोग सोच भी रहे हैं तो एक बार बना के ट्राई करके उसके बाद ज़रूर बताना कि हाँ बना कि नहीं बना, उसके बाद, ताकि मुझे भी समझ में आए कि सही बता रहा हूँ कि गलत बता रहा हूँ। इसलिए मैं आप लोगों को बार बार कहता हूँ कि कमेंट में ज़रूर बताना अच्छा है ख़राब है। इसलिए देखो ये है हमारा असली तरीका, ये हिसाब से अगर बनाएंगे बिल्कुल मेरे जैसा फर्स्ट क्लास ज़बरदस्त बनेगा। ये कभी भी आप लोग देखो, ये हमारा आप लोग ध्यान से देखेंगे तो पता चला होगा जो हमारा कपड़ा है ये बहुत छोटा सा है। ये देखो ये बेलने के बाद ना अभी अब मैं और एक बार दिखा देता हूँ ताकि समझ में आ जाए। ये हमारा कपड़ा बहुत छोटा सा है और ये बेलने के बाद उसके फिर उसी कपड़े से ढक के रख देना है। ये देखो ये हमारा हो गया एक बेलने के बाद। अब देखो ये उसी कपड़े से ढक के रख दिए। ये हिसाब से हम बेल के रखते हैं। और आप लोग कभी भी अगर जैसा थोड़ा सा अगर बना रहे हैं तो उसको ऐसा कपड़े पे ना रख के आप लोग पन्नी पॉलीथीन के ऊपर रखें, बड़े से पॉलीथीन ले लेना, उसके ऊपर ये हिसाब से रखना। और बेलने के बाद उसको कम से कम आधा आधा घंटा कम से कम छोड़ देना, कम से कम बेलने के बाद उसके बाद फ्राई करना। अब मैं आप लोगों को अभी फ्राई करके दिखाता हूँ कि मतलब ये बनता कैसे है। आप लोगों के सामने आटा लगाया हूँ इसका, बिल्कुल एकदम बने रहे वीडियो में ताकि हर चीज़ पता चले आप लोगों को। बिल्कुल आसान तरीका, ज़बरदस्त विधि है ये।
ये आप लोग देख सकते हैं हमारा फ्राई करने का तरीका कैसा आप लोगों के सामने है। जो अभी आटा लगाया था, अगर आप लोग भी सोच रहे हैं घर बैठे बनाना सीखना एकदम ज़बरदस्त, तो देखो ये बिल्कुल आसान तरीका है। देखो आप लोग देख सकते हैं कैसा फ्राई कर रहे हैं दो आदमी, एकदम ज़बरदस्त। इधर इधर <laughs> ये ये माँ बेटे मिलके देखो आप लोग देख सकते हैं आप लोगों के सामने कैसा फ्राई कर रहे हैं दोनों। और हकीकत बात है, अगर कोई भी छोटे छोटे बच्चे भी अगर रहेंगे, एक बार अगर समझ में आ गया ना, बहुत आसानी से बना लेंगे। एकदम ज़बरदस्त तरीका है। देखो कैसा फ्राई हो रहा है आप लोगों के सामने है। ये हिसाब से जब आप लोग भी फ्राई करेंगे, लेकिन शुरू से ध्यान से अगर आप लोग ऐसा कर लिए ना, बिल्कुल एकदम ज़बरदस्त बन जाएगा। लेकिन जब तक आप लोग ध्यान से करेंगे नहीं, जब तक कुछ नहीं होगा। और देखो अभी फ्राई होके आया है, लेकिन फिर भी देखो, और जबकि भाप निकल रहा, लेकिन फिर भी देखो कितना क्रिस्पी क्रंची है। ये ये हिसाब से जब आप लोग भी बनाएंगे बिल्कुल एकदम आसानी से बनेगा। और कढ़ाई के अंदर सिर्फ फेंक देंगे ना, एकदम जैसा पॉपकॉर्न नहीं फूलता वैसा सेम फूलेगा। लेकिन कब, जब ध्यान से एकदम दिल से दिमाग से देख के करेंगे, जब जब तक अच्छे से नहीं देखेंगे समझेंगे, जब तक कुछ नहीं होगा। उससे अच्छा आप लोग सिर्फ मुश्किल से पंद्रह से बीस रुपये में आपका बिल्कुल एकदम घर बैठे आप बहुत आसानी से सीख जाएंगे। ये हिसाब से बनाएंगे तो देखो हमारा ये है असली तरीका। आप लोग अगर सोच भी रहे हैं तो बहुत आसानी से एकदम ज़बरदस्त बना लेंगे। देखो अभी यहाँ से उठाने के बाद सीधा इसको फेंक देना है कढ़ाई के अंदर। देखो ये अब कैसा फेंकेंगे, ये देखो ये गया। आप लोग सोच रहे होंगे कि मतलब ऊपर का नीचे ना हो जाए, नीचे का ऊपर ना हो जाए, तो ऐसा कुछ नहीं, सिर्फ बस यहाँ से उठाओ और कढ़ाई के अंदर सीधा फेंक दो बस। और देखो कैसा फूल रहा है, एकदम आसान तरीका है। ये आप लोगों के सामने है, देखो कैसा फूला है, आप लोग देख सकते हैं। अगर ऐसा आप लोग भी सोच रहे हैं golgappa बनाना तो बहुत आसानी से बना लेंगे, लेकिन जब तक आप लोग ध्यान से देखेंगे नहीं जब तक कुछ नहीं होगा। इसलिए मैं कहता हूँ आप लोग अच्छे से देख लो। और मैं आप लोगों को दिखा दूँ अभी तक हमारा कितना भराई हुआ है, वो भी दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को। चलो अब चलते हैं घर के अंदर। और देखो यहाँ हमारा फ्राई होके आ रहा है। ये देखो इधर हमारा अभी फ्राई होके आ रहा है। देखो ये अभी तक इतना फ्राई हुआ है। देखो अगर ये हिसाब से आप लोग सोच रहे हैं golgappe वाले जैसा बनाना तो बहुत आसान हो जाएगा, लेकिन सिर्फ शर्त यह है कि आप लोग कभी भी अच्छे से देख के उसके बाद बनाओ। जबकि आप लोग देख सकते हैं, देखो अभी हमारा पूरा पेटी खाली है और ये पूरा दोनों भर जाएगा, हमारा पूरा दोनों पेटी ये हमारा एकदम भर जाएगा। इतने, इतना pani puri golgappa हमारा बना है आज।
दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप लोग मुझे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं फॉलो जरूर करें। मेरा फेसबुक पेज है Abhishek pani puri recipe video. नमस्कार।